नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Poojagharsansar में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्यों आपको गर्भधारण नहीं हो रहा है। काफ़ी सारी महिलाएं बहुत ही दिनों से या सालों से ट्राई कर रही हैं, गर्भधारण नहीं हो पा रहा है। इसके पीछे आपने काफ़ी सारे पैसे इलाज में बर्बाद कर लिए हैं, काफ़ी सारे हर्ब्स वगैरह सब कुछ ट्रीटमेंट कर रही हैं, फिर भी आपको सक्सेसफुल कुछ भी हासिल नहीं हो रहा है, गर्भधारण बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि आप बहुत सारे पैसे खर्च करने से बच जाओ और तुरंत ही गर्भधारण कर पाओ और साथ ही साथ जो लक्षण मैं बताने वाली हूँ उसको समझ पाओ और सही समय पे जो पहले ट्रीटमेंट अगर आप कराते हो समय से तो इसमें बहुत कम पैसा खर्चा होता है और साथ ही साथ गर्भधारण का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। अगर इसमें देरी हो जाती है तो बहुत एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट हो जाता है, गर्भधारण की कोई श्योरिटी नहीं होती है और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी हो सकता है। तो जिन महिलाओं को जल्द से जल्द गर्भधारण करना है वो इस वीडियो को ज़रूर देखें, आप बहुत जल्दी कंसीव कर लेंगे फ्रेंड्स। और वीडियो को देखने से पहले उन सभी से रिक्वेस्ट है जो पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रतिदिन मिलते रहें और आप भी जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर लें। फ्रेंड्स, आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कई बार प्रेगनेंसी ट्राई करते समय आपके cervix का मुंह क्लोज होता है या फिर काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है। इसे हम मेडिकल कंडीशन में कहते हैं सर्वाइकल स्टेनोसिस। ये एक प्रकार की ऐसी प्रक्रिया है जिनमें कि गर्भधारण आपका बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके पीछे साइंटिफिक कारण पहले मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहली बात, अगर आपकी बच्चेदानी का मुंह क्लोज्ड होता है या काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है तो इसके पीछे कारण तो कई सारे होते हैं, लेकिन गर्भधारण न करने का सबसे मेन रीजन ये होता है कि आपकी जो सर्वाइकल म्यूकस होती है जो कि स्पर्म को अंदर ले जाने का काम करती है, वो म्यूकस ठीक तरीके से महिला में डिस्चार्ज नहीं हो पाती है। सेकेंड ये होता है कि जिन महिलाओं को ये परेशानी होती है उनको पीरियड ठीक तरीके से नहीं आते हैं, ब्लड जो है अंदर ही जमता चला जाता है और ये बाद में एक गंभीर रूप धारण कर सकता है, तो ऐसी कंडीशन में गर्भधारण नहीं हो पाता है। फ्रेंड्स, अब हम जानते हैं अगर मुंह छोटा है या जो मुंह है वो बंद है तो इसके पीछे क्या रीजन होता है। इसके पीछे कुछ कारण बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। कई सारी महिलाओं में बचपन से ही बच्चेदानी का मुंह बंद होता है। अब देखिए, बच्चेदानी का जो मुंह है वो बिल्कुल सेंटर पॉइंट होता है, जो cervix है और बच्चेदानी है उसके बीच में मिड पार्ट में बच्चेदानी का मुंह होता है और यहाँ से अगर cervix अंदर की ओर नहीं जाएगा तो फिर आपको गर्भधारण नहीं हो पाएगा। कई सारी महिलाओं में बाय बर्थ ये डिफेक्ट रहता है कि बच्चेदानी का मुंह क्लोज्ड होता है। बाकी ये परेशानी किसी भी एज में हो सकती है। इसके पीछे कई बार क्या होता है, अगर आपको गांठ बनने की समस्या है, फाइब्रॉइड्स है या फिर किसी भी प्रकार का सूजन हो गया है या कॉन्टेक्ट बनाने के समय चोट लग गई है या फिर किसी भी तरीके की अन्य कोई परेशानी है स्पेशली बच्चेदानी में और इसके लिए आपने दवाइयाँ मेडिसिन ली है या फिर किसी प्रकार का ट्रीटमेंट करवाया है, तब उस कंडीशन में भी बच्चेदानी का मुंह क्लोज्ड हो जाता है।
अब ये तो थे कारण कि क्यों बच्चेदानी का मुंह छोटा या फिर क्लोज्ड होता है, लेकिन इसे आप कैसे पहचानेंगे ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड्स। खुद के द्वारा परीक्षण करना सबसे ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट देता है, क्योंकि मेडिकली अगर आप जांच कराते हैं बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। तीन चीज़ों का ध्यान जरूर रखें। अगर आपके पीरियड का फ्लो पहले अच्छा आता था और अब आपके पीरियड काफ़ी कम आने लगी है, बहुत लाइट आने लगी है, तो ये एक कारण हो सकता है कि आपके cervix का मुंह छोटा हो गया है या फिर क्लोज्ड हो रहा है। सेकंड होता है फ्रेंड्स, अगर पीरियड के दौरान काफ़ी ज़्यादा पेन आता है, एक एज होता है फ्रेंड्स जब स्टार्टिंग में पीरियड स्टार्ट होते हैं तो कई सारे महिलाओं को बहुत ज़्यादा पेन होता है, लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे आपका एज बढ़ता जाता है ये पेन जो है वो कम होता जाता है। अगर आपको पेन कंटिन्यूअसली बहुत ज़्यादा रहता है तो ये भी एक मेन कारण है कि आपकी बच्चेदानी का मुंह जो है वो क्लोज्ड हो सकता है। इसके साथ ही अगर आपको पीरियड जो है मिस हो जाते हैं, कई महीनों तक आते नहीं हैं, तो ये भी एक मुख्य कारण है कि आपके cervix का मुंह क्लोज्ड हो चुका है, ब्लड अंदर ही अंदर ही जाकर जमता जा रहा है और ये बाद में गंभीर रूप ले सकता है, कैंसर भी हो सकते हैं और कैंसर होने में हो सकता है पूरी बच्चेदानी ही रिमूव हो जाए और आप निसंतान रह जाएं। तो फ्रेंड्स, इन लक्षणों को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। अगर ऐसी किसी भी परेशानी को आप फेस कर रही हैं तो इमीडिएट आप तुरंत ही गायनेकोलॉजिस्ट से संपर्क कर लें। क्या होता है जब आप तुरंत लक्षण को समझ लेते हैं और ये जो जो इंडिकेशन है वो प्रूफ हो जाता है कि आपके बच्चेदानी का मुंह छोटा है या फिर बंद हो रहा है, तो अर्ली ट्रीटमेंट में ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हो जाती हैं। अब ये कैसे दूर होती हैं, तो मेडिकली तीन तरीके होते हैं जिससे कि इस परेशानी को दूर किया जाता है। पहले होता है लेजर ट्रीटमेंट। लेजर ट्रीटमेंट में क्या होता है फ्रेंड्स, एक ट्यूब होती है जिसमें लेजर पॉइंट होता है और इसको इंसर्ट किया जाता है आपके cervix के द्वारा। बच्चेदानी के मुंह का पूरा यहाँ पे जांच किया जाता है और लेजर ट्रीटमेंट से ठीक हो सकता है। सेकंड होता है, अगर काफ़ी अर्लियर स्टेज में ये आपको पकड़ में आ गया है तो इसको ट्यूब के माध्यम से भी खोलने की कोशिश की जाती है। ट्यूब डाली जाती है, बहुत ही पतली नली होती है, अगर इससे ये ओपन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, फिर लेजर ट्रीटमेंट आपको नहीं कराना पड़ता है। और थर्ड होता है कि आपकी एक छोटी सी ऑपरेशन होती है, बहुत ही छोटी सी होती है, इसमें बहुत ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होती है और इससे भी बच्चेदानी का मुंह ओपन हो सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, डिपेंड करता है कि इसमें कंडीशन क्या है क्लोज होने का, वो कुछ इंपॉर्टेंट जांच कराए जाते हैं, उसमें पता लगता है। कई सारी महिलाओं को क्या होता है कि ट्रीटमेंट कराने के बाद भी बच्चेदानी का मुंह क्लोज्ड हो सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके का ट्रीटमेंट कराएंगे तो आपको बार बार रेगुलर चेकअप के लिए जाना होता है और यहाँ पे परिस्थिति देखी जाती है कि आपके बॉडी के हिसाब से आपका जो ट्रीटमेंट है वो कितना सक्सेसफुल हो रहा है या नहीं हो रहा है।
साथ ही साथ एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी फ्रेंड्स, पीरियड को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। पीरियड आपके बहुत सारे संकेत देते हैं आपको गर्भधारण कराने के लिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपके पीरियड बिल्कुल रेड आती है और बिल्कुल नॉर्मल फ्लो होता है, न ज़्यादा हेवी न ज़्यादा कम, तो ये एक अच्छे पीरियड की निशानी होती है। अगर पीरियड के कलर में चेंजेस हो रहा है, डार्क ब्राउन आ रहा है या फिर पीरियड काफ़ी कम आ रहा है, रुक रुक कर आ रहा है, स्पॉटिंग के जैसा आ रहा है, पीरियड के दौरान काफ़ी ज़्यादा आपको पीड़ा परेशानी होती है, तो ये सभी इंडिकेशन है कि आपकी बच्चेदानी हेल्दी नहीं है। पीरियड को रेगुलर करने के लिए शतावरी चूर्ण लेना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारे ट्रीटमेंट भी हर्ब्स आप लेना स्टार्ट करिए और सेकंड आप गायनाकोलॉजिस्ट से ज़रूर मिल लीजिए। इसके अलावा फ्रेंड, जिन महिलाओं को ओवुलेशन ट्रैक नहीं होते, क्योंकि पीरियड आपकी अगर ठीक तरीके से वर्क नहीं करेगी तो ओवुलेशन आपकी बिल्कुल भी ठीक तरीके से काम नहीं करेगी और आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाएंगे। तो ओवुलेशन को ट्रैक करने के लिए काफ़ी सारे सिम्टम्स और काफ़ी सारे वीडियोस वीडियो के प्लेलिस्ट में वॉच करना शुरू करिए, आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव कर पाएंगे। इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी डाउट, मिथ या क्वेरी है तो आप फ्रिक्वेंटली मुझसे पूछ सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर टेलीफोनिक कंसल्टेंसी ले सकते हैं। वीडियो दिल से पसंद आई है लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और फ्रेंड्स नए व्यूअर जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना। आज के लिए फिलहाल इतना ही, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।